अलो गाइज लो कैसे मैं समझता हूं ठीक ठाक हूंगे मजी में हूंगे यह वासिंग मशीन थी इसका बहुत आवाज करता था वाज का बहुत आवाज करता है तो थोड़ों मैं वह आईल डाला हूं अभी तो आवाज कम हो गई है आवाज कम क्या मनलब आवाज खतम हो गई ह यह आयल गिरिस मुझे लगता है खतन थी इसकी वज़े से साफ्ट जो है थोड़ा सा चुछ हो रहा होगा इसकी वज़े से यह वाज कर रहा था तो बहराल मैं आयल डाला तो अभी सही हो गए लेकिन यह जो है इस पीन वाला यह भी इसका मोटर जैला हुआ है तो चलो इसको चालो फिर के आप लोगों में दिखा दे रहा हूं तो इसका यह तो अभी फिराल वास वाला सही चला तो चलो आप लोगों में दिखाता हूं कि छुलेवी में पलक लगाता हूँ चालो करके मैं आप लगको दिखाता हूँ अंदे को यह डैन सेट का था अभी यह और मशीन था इसको तुम्हें चेक नहीं किया हूँ बारा बाद में चेक करके इसको भी दिखारे वीडियो बना देगा तो चलो इसको पहले चालो करते हैं यह इस्पीन का ना इस्पीन का यह जल गया मुटर दूंगा फेक रहाता हूँ तो यह तो सही यह वाला सही है बहुत अबाद करता है तो मैं वो यह तोड़ा आइल डाला फिर उसे हूँ अब उसी डाल काम कर रहा मैं देखें है चल दा तो ऊ-जैस मैं सोच रहा हूं कि जब यह थोड़ा वीडियो छोटी बना रहा हूं तो मैं सोच आप लोग को थोड़ा इंफार्मेशन भी देऊं कुछ और फेहाना कपड़ा डालती है पानी बहुत कम डालती है कपड़ा बढ़ा देती हैं तो मोटर खराब होता है तो यह यह घर बॉक्ट कढ़ता है तो यह इननल जानकारी के वज़ाज से ऐसा होता है और टाइमर भी कुछलोगया करते हैं टाइमर जैसे आपस फिर बंद करना रहता है तो आप लोग को नहीं समझ में आ रहा है तो यह एक बार चावी भर दिये चावी बरने के बाद अगर आपको नहीं चालू करना है बस यह पलक खली निकाल दो यह सुईच है सुईच बंद कर दो दो बंद हो गया यह न जानकारी के वज़े से हैसा यह सब मुश्किल होता है तो टाइमर इतना जल्दी खराब ठोड़ी होता है लेकिन अगर एक बार ऐसे चावी भर दिये छ छोड़ दोसको तो फिरो खराब नहीं होगा पानी कपड़ा कम डालो पानी जाद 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 भरना चीए पानी जाद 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 डलना चीए में पानी भर दो यहां तक भर तो लेकिन कंपड़ा ठोड़ा डालो दिन भर चाल चाहलो करें को रात भर खराब नहीं होगा वैसे लेकिन बहुत अवर्तों को पता ही नहीं यह चीज तो ऐसे मिंश्किल होता है है तो गाइज चलो मिलते नेक्स वीडियो में चैनल तोड़ा सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें ओके गाइज थैंक यू